नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्ष भारद्वाज। JK24x7 News का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप देख रहे हैं और इस वक्त हम आपके सामने आए हैं कुछ अलग अंदाज में, क्योंकि आप कई दिनों से देख रहे हैं कि देश के पहलवान इस वक्त जंतर मंतर पर धरना कर रहे हैं। जब स्वर्ण पदक वो लाते हैं तब हम सेल्फी खिंचाने तो जरूर जाते हैं, लेकिन क्या जंतर मंतर पर वो प्रदर्शन कर रहे हैं तो क्या आम जनता अभी भी सेल्फी खिंचा रही है? तो उसका मतलब तो हाँ ही है, क्योंकि जंतर मंतर पर कोई भी जा रहा है तो सेल्फी खिंचा रहा है, क्योंकि नामी गिरामी बंदे हैं, स्वर्ण पदक लाते हैं। लेकिन हाँ, अगर वो प्रदर्शन कर रहे हैं तो उनकी बात आखिर कौन सुन रहा है, सवाल ये है। और देश की विडंबना भी है कि पाँच से छह दिन जब इंसाफ के लिए बड़े खिलाड़ियों को बैठना पड़े तो सरकारों पर भी सवाल उठते हैं। अब जब सवाल उठते हैं तो कुछ अलग अंदाज मेरे साथी एक यहाँ पर हैं, वो बयां करेंगे, क्योंकि कविताओं का माध्यम होगा, लेकिन बात वही कहेंगे कि आखिर कैसे देश के युवा, देश के वो पहलवान जो स्वर्ण पदक लाते हैं, लेकिन उन्हें फिर भी इंसाफ के लिए सड़कों पर तो भैया बैठना पड़ता है। खैर, लोकतंत्र है और लोकतंत्र में इंसाफ के लिए सड़कों पर तो बैठना पड़ेगा ही, क्योंकि हमारे देश की खूबी यही है कि हम लोकतंत्र में धरना प्रदर्शन कर सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं। मिलवाते हैं आपसे खुशनूर को। खुशनूर मेरे सहयोगी इस वक्त हैं। खुशनूर, पहले भी आप मुलाकात हमारे दर्शकों से कर चुके हैं, अपना अंदाज बयां कर चुके हैं, लेकिन आप कैसे कटाक्ष करेंगे उन सरकारों पर जो सरकारें कहती तो हैं कि हाँ हम काम कर रहे हैं, जो सरकारें सेल्फी भी खिंचाती हैं जब कोई स्वर्ण पदक लाता है, लेकिन आखिर ऐसी क्या वजह हो जाती है कि सात दिन, आठ दिन, पाँच दिन सड़कों पर बैठना पड़ता है उन पहलवानों को, और उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट संज्ञान लेता है उसके बाद एफआईआर तक दर्ज होती है। थोड़ा सा कटाक्ष करिएगा, थोड़ा सा उनके हक में बात करिएगा, अगर कुछ ना सही लगे तो भी कविताओं के माध्यम से हमारे दर्शकों को थोड़ा सा आप बताइए और जो अच्छा लगे हमारे दर्शकों को।
बिल्कुल, जैसा आपने अभी कहा कि लोकतंत्र है, लोकतंत्र में धरना प्रदर्शन करने की पूरी आज़ादी है, तो उसी को आ, मेन में रखते हुए मैं अपनी कविता की का दुष्यंत कुमार ने ये कविता लिखी है, तो उसकी कविता की कुछ लाइनें बताता हूँ बताता हूँ। कैसे है कि हो गई है पीर पर्वत सी अब पिघलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी कि अब पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से अब कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज ये दीवार, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले न्यूज़ आई थी कि सुप्रीम कोर्ट में पुलिस ने ये बयान दिया कि वो बृजभूषण शरण सिंह जो डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष हैं उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करेगी, तो उसी के लिए उसी को लेकर के ये लाइन है कि आज ये दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, आज ये दीवार डब्ल्यूएफआई की दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन ये थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए, शर्त लेकिन ये थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए हर सड़क, हर गली, हर नगर, हर गांव में, हर सड़क, हर गली, हर नगर, हर गांव, हर गांव में हाथ हिलाते हुए हर एक लाश चलनी चाहिए।
खूब, बहुत खूब।
तो आ, ये इस तरीके की कुछ पंक्तियाँ हैं, जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले एक वीडियो देख रहा था, पेशेवर पहलवान हैं विनेश फोगाट, तो उन्होंने बृजभूषण शरण सिंह के आ, के खिलाफ जब ये फैसला आया कि उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाएगी, तो उसके बाद में विनेश विनेश फोगाट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये मांग की कि उनका जो डब्ल्यूएफआई का पद है वो भी उनसे ले लिया जाए। इससे पहले जब धरना प्रदर्शन हुआ तो आ, कुछ समय के बाद में पहलवानों ने धरना प्रदर्शन ख़त्म कर दिया। फिर उसके बाद में अभी विनेश फोगाट ने फिर एक वीडियो रिलीज़ करते हुए ये मांग की।
सवाल सवाल ये है ना कि हमारे देश का युवा सपने बड़े देखता है, लेकिन सपने आड़े जब उसके आ जाता है, कोई व्यक्ति उसके आड़े आता है और एक व्यक्ति की वजह से जब उसका पूरा करियर दांव पे लगा हो, उसने बचपन से वो ख्वाब देखा हो, सपना देखा हो, तो आपको नहीं लगता कि वो व्यक्ति उसके खिलाफ जांच होनी चाहिए? हाँ, सबको इकट्ठा होना चाहिए और इसी के लिए हमारे युवाओं के लिए, हमारे देश के लिए जो सपना देखता है उसके लिए अगर कुछ हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं उसी से संबंधित आपको सुना रहा हूँ। ऐसे है कि एक तीखी आँच ने एक जन्म का हर पल छुआ, हाथ हुआ आता हुआ दिन छुआ, हाथों से गुजरता हुआ कल छुआ। ये पहलवानों के लिए है जब उन्होंने मेहनत की और देश के लिए वो मेडल लेकर आए। आता हुआ दिन छुआ, हाथों से गुजरता हुआ कल छुआ, हर बीज अकुआ पेड़ पौधा फूल पत्ती फल छुआ। जो मुझे छूने चली हर उस हवा का आंचल छुआ, एक तीखी आँच ने इस जन्म का हर पल छुआ। प्रहर कोई भी बीता अछूता नहीं, आग के संपर्क से दिवस मासों और वर्षों के कड़ाहों से मैं उबलता रहा पानी से, एक तीखी आँच ने इस जन्म का हर पल छुआ। परे हर तर्क से एक चौथाई उम्र यूं खौलाते बीती बिना अवकाश, सुख कहाँ यूं भाप बन बन कर चुका, रीता भटकता छानता आकाश। आह कैसा कठिन कैसा पोछ मेरा भाग, आग चारों ओर मेरे आग केवल आग। सुख नहीं यूं खौलने में सुख नहीं कोई, पर अभी जागी नहीं वह चेतना सोई, वह समय की प्रतीक्षा में है जागेगी आप, ज्यों की लहराती हुई ढकनी उठाती भाप। अभी तो यह आग जलती रहे जलती रहे जलती रहे, जिंदगी यूं ही कड़ाके में उबलती रहे उबलती रहे।
ये ये आपने उन युवाओं के परिश्रम पे सुनाया है, तो इसका थोड़ा सा सार भी बता दीजिए, क्योंकि आपने जो कविता सुनाई है मुझे तो अच्छी लगी और समझ में भी आया कि हाँ कैसे परिश्रम है, कितनी गर्म हवाओं में आपको चलना पड़ता है, कितनी बातें आपको करनी पड़ती हैं, ज़माने से लड़ना पड़ता है जब आप कहीं जाके आगे पहुंचते हैं, तो इसका अगर आप थोड़ी शब्दावली हमारे दर्शकों को सरल भाषा में समझा दें। हाँ
वही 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 उसी को मैं बताना चाह रहा हूँ सर। कई बार क्या होता है, मैंने कहीं पे एक बहुत अच्छी सी लाइन लिखी देखी थी, उसमें लाइन में ऐसा लिखा है कि श्रृंगार करती हुई स्त्री से ज़्यादा खूबसूरत स्त्री अगर कोई है तो वो संघर्ष करती हुई स्त्री है। जंतर मंतर पर जो भी महिला पहलवान हैं, जो भी पेशेवर रेसलर हैं, उनके उनको देख करके ये लगता है कि महिला कितनी संघर्षवान हो सकती है, कितनी मेहनती हो सकती है। तो उसको लेकर के ही ये कविता की पंक्तियाँ थी कि किस तरीके से उनका संघर्ष के दिन रहे हैं और जब उन्होंने देश के लिए मेडल लेकर के आए तो पीएम उनसे मिलने के लिए गए, उनको उनका उनको प्रोत्साहित किया। और मुझे लगता है कि पीएम को अभी भी उनके पास में जाना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए। हालाँकि वो खुद विनेश फोगाट अपने भाषण में ये कह रही थी कि मुझसे गलती हुई, मैंने इससे पहले जो धरना समाप्त कर दिया, हम आपके बच्चे हैं, ऐसा करके जो पंचायत की खेपे हैं जो वहाँ पे उनके समर्थन में पहुँची अभी बाद में, तो उससे पहले का उनका ये वीडियो है कि मुझसे गलती हुई है ऐसे करके। तो युवा हैं, उनसे गलतियाँ हो जाती हैं, तो हमारे बड़ों को ये समझना चाहिए कि उनसे क्या गलतियाँ हुई हैं। और
नहीं, युवा युवा संघर्ष भी करता है, गलती भी होती है, जो परिश्रम होता है उसका परिणाम भी युवाओं को मिलता है। आ, क्योंकि ये हम बताने की कोशिश कर रहे हैं आपको, क्योंकि जो खुशनूर ने अपनी पंक्तियों से समझाने की कोशिश की है कि आप परिश्रम करें और परिश्रम का आपको फल ना मिले तो बुरा तो लगता है, लेकिन परिश्रम का आपको फल मिल जाए उसके बाद कोई एक व्यक्ति आपके परिश्रम को अगर खराब करने की कोशिश करता है तो दिल में दर्द तो होता है और कसक भी होती है। लेकिन उस कसक को आप जब सबके सामने रखते हैं तो कहीं ना कहीं एक उम्मीद बनती है कि एक परिवार की तरह, एक माता-पिता की तरह कोई व्यक्ति तो आए, कोई पूछे कि हाँ क्या दर्द है, क्या तकलीफ है, और उस तकलीफ को हर ले जाए और वो दुख दूर हो जाए। शायद वही पहलवान चाहते हैं। हाँ, और एक पॉइंट खुशनूर और कहना चाह रहे हैं, उसके बाद हम आपसे अलविदा लेंगे। खुशनूर,
मुझे ख़ास तौर से पुलिस का ये शुक्रिया अदा करना चाहिए। हम सारे युवाओं को, इवन जो जंतर मंतर पे पहलवान हैं वो हमसे ज़्यादा कहीं ताकतवर हैं, तो उनको भी ये पुलिस का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि खैर पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस बात को एक्सेप्ट किया कि वो बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ एफआईआर दर्ज करेगी।
सुप्रीम कोर्ट भी कही है,
मुझे लगता है कि ये इसमें पहलवानों को खुश हो जाना चाहिए कि खैर बृजभूषण शरण सिंह पे एफआईआर तो दर्ज होगी।
खुशी छोटी सही लेकिन बड़ी बहुत है, और आगे आने वाले समय में खुशी और बड़ी होगी या नहीं होगी ये तो वक्त ही बता पाएगा। लेकिन मेरे सहयोगी आपके पास आएंगे, पंक्तियों के माध्यम से कटाक्ष भी करेंगे और सवाल तो हम पूछते ही हैं और सवाल पूछे जाएंगे, क्योंकि हम सवाल पूछते हैं और JK24x7 News सवालों को पूछेगा डंके की चोट पर, जवाब राजनेताओं को देना होगा जो इस वक्त सत्ता की कुर्सी पर बैठी हुई है। फिलहाल आपसे एक छोटा सा कहेंगे कि वक्फा ले रहे हैं, जो उर्दू में शब्द इस्तेमाल किया जाता है, एक ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन अभी सोशल मीडिया पर हम आपके पास हैं, इसलिए दोबारा मुलाकात जरूर करेंगे। इजाज़त आप मुझे दीजिएगा, हर्ष भारद्वाज फिर आपके सामने हाजिर होगा कुछ नए अंदाज के साथ। नमस्कार।